हेलो, तो कैसे हैं हम जबी लोग और एक बार विज्ट से आपका स्वागत है मेरे चैनल टीजी टेटन्स पर आज के कारिकर में हम जीडिये गेम्स के उपर चर्चा करने वाले हैं हम उन गेम्स के उपर चर्चा करेंगे जो हमारे एंड्रोइड मोबायल में चल सकती हैं प्रफिक्स और इसी को ध्यान में रखते हुए मैं आज आपके लिए शेयर ऐसे गेम्स लेके आया हूं जो असानी से हमारे एंडुरीड मुबाइल पे चल जाती हैं तो एक एक करके मैं आपको सबी गेम्स के बारे में बताता हूं तो चलिए आज का कारेकरम शुरू करते हैं पहली जीडिये गेम का नाम है चाइना टाउन वॉर्स ये कोई चाइने इसमाल नहीं है जीडिये की तरफ से है लेकिन ये उसकी काफी पुरानी गेम है इसलिए ये गेम 3D में नहीं 2D में है आप भी कहोगे काउन सी गेम उठाला है अरे आपकी मर्जी है खेलनी है खेलो ज जीडिये की तरफ से गेम है सबी फीचर्स जीडिये की बाकी गेम के सिमिलर ही है बस एक बात है कि ये गेम 3D में नहीं है 2D में ग्राफिक्स भी इसके ठीक ठाक है स्टोरी लाइन और मिशन्स भी काफी बढ़ी है और बाकी तो आप गेम प्ले देखी सकते हो अगर आप इस को डाउनलोड कर सकते हो हमारी अगली जो गेम है वो है GTA Liberty City Stories ये गेम बहुत ही मस्त गेम है और इस गेम के बारे में काफी कम लोगों को पता है लेकिन अगर आपको पता है तो कोई बात नहीं अगर मैं इस गेम के बारे में बता हूं तो ये गेम GTA San Andreas से काफी मिलता जोलता है डिफरेंस ये है कि इसके ग्राफिक्स थोड़े से मस्त है और इसमें जो वाइकल्स है गाड़ियां गुडियां है वो थोड़ी मॉडरन और बढ़ियां है बाकी ये GTA San Andreas की तरह ही है और इसमें मिशन्स भी काफी बढ़ियां है तो आपको इस गेम को भी एक बार ट्राए ज और आप कहोगे कि ये गेम में अभी तो Android के लिए रिलीज ही नहीं होई तो भाई मेरी बात सुनो असल GTA 4 है वो तो अब तक Android Mobile के लिए लाउंच नहीं होई है लेकिन ये फैन मिड गेम है जो रिलीज हो चुकी है ये आपको प्ले स्टोर पर तो नहीं मिलेगी लेकिन अगर आप डाउनलोड करना चाहें तो इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और इसके उपर मैं वीडियो भी जल्द ही डाल दूँगा कि आप इसको कैसे डाउनलोड कर सकते हो आप देख सकते हैं कि इसके ग्राफिक्स भी मस्त है स्टोरी लाइन भी मस्त है वा आप से सेम ही है तो आपको इस गेम को भी ट्राए करकर देखना चाहिए क्या पता यह आपके पसंद आ जाए और इसमें मैप भी काफी बड़ा है तो आपको यह गेम डाउनलोड कर लेने चाहिए अब हम बढ़ते हैं अगली गेम की और अगली गेम है वह हमारी जीडिये 3 यह वही जीडिये 3 है जो फर्स्ट और सेकंड जीडिये के बाद आई थी और यह भी बहुती बड़िया गेम है आप इसके ग्राफिक्स तो मेरी स्क्रीन पर देखी सकते हो कि कैसे हैं और यह गेम भी बहुती बड़िया है अगर आप खेलना चाहों पहले इसके थोड़े ड रात है और अगर आप इस गेम को ट्राइक करना चाहें तो आप इसको भी ट्राइक कर सकते हैं मेरे इसाब से यह भी बहुत बड़िया गेम है उस जमाने में जब जीडिया फर्स्ट और सेकंड थी उन दोनों के थोड़े से डेल ग्राफिक्स थे लेकिन जब उसके बाद इ और अगर आप ये गेम डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसके उपर मैं वीडियो बाद में लेके आने वाला हूँ और अगर आपको डाउनलोड करनी है तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें क्योंकि तब ही आपको वीडियो मिल जाएगी और आप ये गेम को असानी से डा क्योंकि जित्ती भी GTA गेम्स हैं उसमें से सबसे ज़्यादा पॉपलर वाई सिटी है आपने भी पहले कभी ना कभी जीटी वाई सिटी का नाम सुना होगा क्योंकि सबसे ज़्यादा पॉपलर पहले वाई सिटी ही थी और अब ये गेम मोबाइल में चलती है तो आप इस गेम वही ग्राफिक्स वही सब कुछ आपको बहुती कम साइज में मिल जाता है और इस गेम को खेल कर आप मज़े ले सकते हो क्योंकि यह बहुती बढ़िया गेम है जीटिया की तरफ से तो आप हम बढ़ते हैं अगली गेम की और नमबर वन पे जो गेम आती है हमारी लिस्ट में वो है जीटिया सेन एंड्रियास और बहुत सारे लोग इसे पहले से जानते होंगे क्योंकि यह बेस्ट गेम है जीटिया की तरफ से एंड्रोड मुबाइल के लिए इसके सबी फीचर्स बेस्ट आउट और बेस्ट हैं और इस में आपको मैप भी बहुत ज़्यादा बड़ा मिल जाता है सिटी भी बहुत ज़्यादा बड़ी मिल जाती है और सबी फीचर्स मिल जाते हैं कुछ भी आप कर सकते हो कहीं भी जा सकते हो और बहुत ही बड़ीया गेम है अगर आप जीटिया फैन हो तो आपको इस गेम को ट जिरूर खेलना चाहिए और अगर आपको आज की यह वीडियो अच्छी लगी तो यह वीडियो को प्लीज लाइक कर देना और ऐसे ही वीडियो आगे देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इसमें से कोई भी गेम को अगर आपको डाउनलूड करना हो तो उनकी वीडियो में मैं आगे ले आऊंगा और उन वीडियो देखने के लिए भी आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना चाहिए तो आज की वीडियो में यहीं समाप्त करते हैं और जाओ जाके GDA Games जो मैंने अभी अभी बताई है उनको जाके खेलो झाल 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 झाल